नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
वैज्ञानिकों का दावा, दूसरी लहर जुलाई में समाप्त हो जाएगी। कोरोना की दूसरी लहर देश में जुलाई तक समाप्त हो जाएगी और कोरोना की तीसरी लहर देश में छः से आठ महीने में आ सकती है। यह अनुमान भारत सरकार के अधीन विज्ञान मंत्रालय के विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा स्थापित वैज्ञानिकों के तीन सदस्यीय पैनल के है। बता दें, इंडिया टुडे में छपी खबर के अनुसार इन वैज्ञानिकों का अनुमान है कि मई अंत तक देश में संक्रमण के मामले डेढ़ लाख प्रतिदिन आ जाएंगे, जबकि जून अंत तक यह बीस हजार प्रतिदिन तक आ जाएंगे। मौसम विभाग के अनुसार उत्तरी बिहार से छत्तीसगढ़ तक झारखंड से होते हुए पश्चिमी विक्षोभ का एक टर्फ लाइन फैला हुआ है। बता दें, ये टर्फ लाइन समुद्र तल से 0.9 किलोमीटर ऊपर है। इसका असर राज्य में देखने को मिलेगा। बता दें, इसके कारण 30 से 40 किलोमीटर की रफ्तार से तेज हवा और वज्रपात के साथ हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होने की संभावना है। इसे देखते हुए मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। बता दें, मौसम विज्ञानी अभिषेक आनंद ने बताया कि राज्य में हो रही वज्रपात प्री मानसून वज्रपात है, जो हर वर्ष मई मध्य में मानसून के आने से पहले होती है। हालांकि 21 मई से राज्य में मौसम सामान्य रूप से साफ रहने की संभावना है। झारखंड में लॉकडाउन पर सीएम हेमंत ने कहा, थोड़ी तकलीफ सह लीजिए। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने विभिन्न समाचार माध्यमों से संक्रमण कम होने की सूचनाओं का हवाला देकर आम लोगों से अपील किया है कि अभी खतरा टला नहीं है और अभी अधिक सतर्कता बरतनी चाहिए। बुधवार को ट्वीट कर उन्होंने कहा कि पिछले एक वर्ष से हमने देखा कि जब जब हमने इस महामारी को हल्के में लिया है, तब तब इसने दोगुनी ताकत से वापस आकर तबाही मचाई है। फिलहाल खुश होने के बदले हमें और सतर्क रहना चाहिए। उन्होंने कहा कि सभी झारखंडियों के सहयोग से हम इस महामारी को धीरे धीरे काबू में कर रहे हैं, पर लड़ाई ग्रामीण क्षेत्रों को महामारी से बचाने की है, इसलिए हम अब ग्रामीण क्षेत्रों में घर घर सर्वे और टेस्ट कर रहे हैं ताकि संक्रमण का तेजी से पता लगाकर उसे काबू में किया जा सके। इसके साथ ही सरकार तीसरी लहर से लड़ने की तैयारी बहुत पहले शुरू कर चुकी है। सीबीएसई बारहवीं के छात्रों के लिए call centre. Central board of secondary education हमेशा अपने ऑफिस को न्यूनतम व आधुनिक टेक्नोलॉजी से लैस कर रखता है ताकि छात्र, अभिभावक और स्कूलों को किसी तरह की जानकारी के लिए परेशान नहीं होना पड़े। इसी का ध्यान रखते हुए बोर्ड ने बुधवार को एक सॉफ्टवेयर आधारित interactive voice response system launch किया है। इसके तहत एक सेंट्रलाइज कॉल सेंटर होगा। इसका नंबर तिरानवे ग्यारह इकतालीस पचहत्तर चौंसठ होगा। ई पास नहीं होने पर रांची एसएसपी को हवलदार ने रोका। झारखंड में लागू स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह के दौरान पुलिस पूरी मुस्तैदी के साथ ड्यूटी में जुटी है। बता दें, कोविड नियमों के पालन के साथ ही राज्य में लागू की गई ई पास व्यवस्था को लेकर भी पुलिस सचेत है और हर आने जाने वालों की कड़ाई से जांच कर रही है।
ऐसे ही एक मामला रांची में सामने आया है, जिसमें एक हवलदार ने रांची के एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा को ही ई पास नहीं होने पर रोक लिया। बताया गया कि लॉकडाउन के दौरान रांची के एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा मुरी से बंगाल सीमा पर सादे लिवाज में रात साढ़े नौ बजे औचक निरीक्षण करने पहुंचे थे। झारखंड में रेल हादसा, हटिया राउरकेला पैसेंजर ट्रेन दुर्घटनाग्रस्त। झारखंड में बड़ा रेल हादसा टल गया। बता दें, सिमडेगा जिला के बानो रेल सेक्शन पर हटिया राउरकेला पैसेंजर ट्रेन का इंजन बुधवार को कनारोआ स्टेशन के पास दक्षिण केबिन के पोल संख्या 526 के साथ आठ के पास देव नदी में उतर गया। बता दें, घटना रात्रि साढ़े आठ बजे की है। इस हादसे में कोई हताहत नहीं हुआ। ट्रेन ड्राइवर बाल बाल बचा। झारखंड में अब तक साढ़े चौदह लाख लोगों ने बनवाई ई पास। झारखंड में लॉकडाउन के दौरान आवागमन करने की अनुमति मांगने वाले साढ़े चौदह लाख लोगों को ई पास दे दिया गया है। बता दें, इस दौरान बासठ हज़ार अड़तालीस लोगों ने इंटर स्टेट मूवमेंट के लिए पास की मांग की थी। वहीं तीन लाख छब्बीस हज़ार नौ सौ उनहत्तर लोगों ने इंटर डिस्ट्रिक्ट पास की मांग की है और उन्हें भी एक जिले से दूसरे जिले तक जाने की अनुमति प्रदान की गई है। बता दें, एक ही जिले में रहकर आने जाने के लिए दस लाख चौवालीस हज़ार दो सौ बासठ लोगों के आवेदन को स्वीकृति दी गई है। राज्य के बाहर से अंदर आने के लिए बाईस हज़ार नौ सौ नब्बे लोगों को भी ई पास दे दिया गया है। झारखंड में शराब की बिक्री में कमी। झारखंड में शराब पर लगने वाला टैक्स कम करने पर विचार किया जा रहा है। इससे संबंधित फाइल वरीय अधिकारियों तक पहुंची है। अगर ऐसा हुआ तो शराब की कीमत पर कोई खास असर नहीं पड़ेगा, लेकिन शराब दुकानदारों को राहत जरूर मिलेगी। बता दें, वर्तमान में लॉकडाउन ई पास की बाध्यता के चलते शराब की बिक्री प्रभावित हुई है। पहले राज्य में जहां प्रतिदिन 10 करोड़ से अधिक की शराब बिकती थी, आज प्रतिदिन एक से डेढ़ करोड़ रुपए की शराब बिक रही है। झारखंड में रह रहे सभी लोगों का होगा टीकाकरण। झारखंड में रह रहे सभी लोगों का कोरोना टीकाकरण होगा, चाहे वह दूसरे राज्यों के लोग क्यों न हो। यदि वे और उनके परिवार झारखंड में रहते हैं तो उन सभी को टीका लगेगा। बता दें, राज्य के विकास आयुक्त सह स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने कहा है कि राज्य में जो भी लोग रह रहे हैं उन सभी का मुफ्त टीकाकरण होगा। इस पर कोई रोक नहीं है, लेकिन दूसरे राज्यों के वैसे लोग जो झारखंड की सीमावर्ती जिलों में आकर टीका लेने का प्रयास करेंगे तो उनका टीका नहीं लगेगा। झारखंड में अठारह सौ चौरानवे नए केस मिले हैं। झारखंड में तिरपन मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या छियालीस सौ चौवन है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या अट्ठाईस हज़ार आठ सौ इकतालीस है। भारत में दो लाख छिहत्तर हज़ार उनसठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या दो लाख सतासी हज़ार एक सौ छप्पन है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या इकतीस लाख पच्चीस हज़ार एक सौ चालीस है। झारखंड में पैंतालीस सौ अट्ठाईस मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं भारत में भी तीन लाख अड़सठ हज़ार सात सौ अट्ठासी मरीज स्वस्थ हुए हैं।
झारखंड में अठारह सौ चौरानवे नए केस मिले हैं, जो बोकारो से एक सौ उनचालीस, चतरा से अठारह, देवघर पचहत्तर, धनबाद एक सौ नौ, दुमका चार, पूर्वी सिंहभूम दो सौ इकतालीस, गढ़वा अड़तालीस, गिरिडीह चौंसठ, गोड्डा बीस, गुमला छप्पन, हजारीबाग एक सौ दो, जामताड़ा बाईस, खूंटी पचास, कोडरमा संतानवे, लातेहार तिरसठ, लोहरदगा उनचालीस, पाकुड़ ग्यारह, पलामू छियासठ, रामगढ़ चौरासी, रांची दो सौ इक्यावन, साहिबगंज चौबीस, सरायकेला छियालीस, सिमडेगा बयासी, पश्चिमी सिंहभूम से एक सौ तिरासी मरीज मिले हैं। झारखंड में पैंतालीस सौ अट्ठाईस मरीज स्वस्थ हुए हैं, जो बोकारो से एक सौ इक्यासी, चतरा से जीरो, देवघर एक सौ छः, धनबाद एक सौ छत्तीस, दुमका इकतीस, पूर्वी सिंहभूम चार सौ उनचास, गढ़वा दो सौ दस, गिरिडीह एक सौ अंठावन, गोड्डा बानवे, गुमला अठासी, हजारीबाग तीन सौ सत्रह, जामताड़ा एक सौ बावन, खूंटी पैंसठ, कोडरमा एक सौ इकतालीस, लातेहार तीन सौ उनतीस, लोहरदगा पचासी, पाकुड़ जीरो, पलामू एक सौ नवासी, रामगढ़ एक सौ पचासी, रांची बारह सौ, साहिबगंज बीस, सरायकेला इक्यावन, सिमडेगा एक सौ दस, पश्चिमी सिंहभूम से दो सौ तैंतीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। टीकाकरण में दिव्यांगों को प्राथमिकता की मांग। दिव्यांगों को टीकाकरण में प्राथमिकता और टीकाकरण के सुगम बनाने के लिए झारखंड हाई कोर्ट में जनहित याचिका दाखिल की गई है। बता दें, झारखंड विकलांग मंच के अध्यक्ष अरुण कुमार सिंह ने अपने अधिवक्ता अनूप अग्रवाल के माध्यम से याचिका दाखिल की है। इसमें कहा गया है कि 18 प्लस वाले के टीकाकरण में दिव्यांगों को प्राथमिकता नहीं दी जा रही है। कोविन ऐप पर रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया दृष्टिबाधित के लिए जटिल है। झारखंड के शिक्षक मांग रहे एक माह का वेतन। झारखंड के सभी जिले में कोविड मैनेजमेंट के कार्य में सरकारी स्कूलों के शिक्षकों को भी लगाया गया है। बता दें, कुछ शिक्षकों को मजिस्ट्रेट भी बनाया गया है। शिक्षक इन कार्यों का हवाला देते हुए स्वास्थ्य कर्मियों की तरह प्रतिनियुक्त शिक्षकों को भी एक माह का वेतन देने की मांग कर रहे हैं। साथ ही फ्रंटलाइन वर्कर्स और कोरोना वॉरियर्स का दर्जा तथा 50 लाख रुपए के बीमा का लाभ देने की मांग कर रहे हैं। वैक्सीन पर अफवाह फैलाने वालों पर अब कानूनी कार्रवाई। ग्रामीण इलाकों में कोरोना की जांच और टीका को लेकर अफवाह फैलाने वालों पर कार्रवाई की तैयारी है। बता दें, झारखंड राज्य विधिक सेवा प्राधिकार अपने पारा लीगल वॉलंटियर और जिला विधिक सेवा प्राधिकार के पैनल वकीलों के साथ ग्रामीणों को जागरूक करेगा। वॉलंटियर गाँवों में जाएंगे और लोगों को टीका और जांच के लिए प्रोत्साहित करेंगे। इस दौरान वह ग्रामीणों से बात कर ऐसे लोगों की पहचान भी करेंगे जो भ्रांतियां और अफवाह फैला रहे हैं। इसके बाद उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है। इसके लिए जल्द ही झालसा सभी जिलों के विधिक सेवा प्राधिकारों को निर्देश जारी करेगा। किसानों को अब खाद खरीद पर 140% की सब्सिडी। केंद्र सरकार की ओर से किसानों को खाद की खरीद पर सब्सिडी की बढ़ोतरी को रांची के सांसद संजय सेठ ने किसानों को दिया गया बेशकीमती तोहफा बताया है। बता दें, सेठ ने बुधवार को कहा कि अंतर्राष्ट्रीय मूल्यों में बढ़ोतरी के बावजूद केंद्र सरकार ने पुराने दरों पर ही किसानों को खाद मुहैया कराने का ऐतिहासिक निर्णय लिया। अब किसानों को डीएपी का एक बोरा खाद चौबीस सौ रुपये की जगह सिर्फ बारह सौ रुपये में मिल सकेगा। यह सब्सिडी 140% चार जिलों के डॉक्टर, नर्स और स्वास्थ्य कर्मियों को दिया गया प्रशिक्षण। रांची समाहरणालय स्थित एनआईसी सभागार में intensive care unit training programme के पूरा होने पर प्रमाण पत्र वितरण समारोह का आयोजन किया गया। बता दें, स्वास्थ्य विभाग की पहल पर रांची जिला प्रशासन की ओर से सदर अस्पताल रांची में चार जिलों के डॉक्टर, नर्स और स्वास्थ्य कर्मियों को इंटेंसिव केयर यूनिट की ट्रेनिंग दी गई, जिसमें गुमला, लोहरदगा, लातेहार और खूंटी के डॉक्टर, नर्स और स्वास्थ्य कर्मी को आठ दिनों की ट्रेनिंग दी गई। रिम्स छिपकली मामले में जांच। रिम्स के मेडिकल कर्मियों के खाने में मंगलवार को छिपकली मिलने के मामले में बुधवार को पाँच सदस्यीय जांच टीम का गठन किया गया है। बता दें, इस मामले में 24 घंटे में जांच रिपोर्ट सौंपने को कहा गया है। झारखंड में नक्सल अभियान में एक सौ सड़सठ कंपनी तैनात। झारखंड में नक्सलियों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान के लिए एक सौ सड़सठ कंपनी फोर्स लगाए गए हैं। इसमें सीआरपीएफ की 122 कंपनी, आईआरबी की पाँच कंपनी और झारखंड जगुआर की 40 कंपनी फोर्स लगी हुई है। बता दें, नक्सलियों और उग्रवादियों के खात्मे के लिए पुलिस की ओर से डेवलपमेंट एक्शन प्लान भी चलाया जा रहा है। इसमें Saranda action plan, Saryu action development plan, Jhumra area development action plan, Parasnath area development plan, Chatra area development action plan, Banalata integrated action plan, Giridih Koderma border area development plan, Dumka Godda border area development plan, Khunti Seraikela Chaibasa bordering area action plan, Simdega Khunti bordering area action plan, Jamshedpur area action plan, Palamu Chatra area action plan व Garhwa Latehar Palamu bordering area action plan शामिल हैं। झारखंड में तेजी से फैल रहा ब्लैक फंगस, पाँच की मौत। झारखंड में कोरोना महामारी के बीच ब्लैक फंगस का केस भी तेजी से बढ़ने लगा है। अब राज्य के विभिन्न जिलों से मामले सामने आ रहे हैं। अब तक इससे पाँच लोगों की मौत हो चुकी है। बता दें, ब्लैक फंगस से मंगलवार की रात जमशेदपुर के आदित्यपुर निवासी की भी मौत हुई है। जमशेदपुर में ब्लैक फंगस से यह पहली मौत है। धन्यवाद।